क्या आप भूत वगैरह में यकीन रखते हैं? अगर हाँ तो फिर रात में अकेले सोना बंद कर दीजिए। लेकिन जवाब ना है तो कान खोलकर मेरी बात ध्यान से सुनिए। भूत होते हैं और वो किसी भी चीज़ को पूरी तरह बर्बाद करने की ताकत रखते हैं। मैं बात कर रही हूँ इन जनाब की, जिनके पास भूत से भी ज़्यादा काली शक्तियाँ मौजूद हैं और ये किसी भी चीज़ को सिर्फ छूकर पूरी तरह आग लगा सकते हैं। लेकिन अब एक ऐसी सीरीज मार्केट में आई है जो साबित करती है कि करण साहब अकेले नहीं हैं, दुनिया में बर्बादी के और भी हथियार मौजूद हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Diksha, welcome to film review of Betaal. सबसे पहले सबसे ज़रूरी बात, betaal को आप netflix पर देख सकते हो। टोटल चार एपिसोड्स हैं जो 40-45 मिनट लंबे हैं। कुल मिलाकर तीन घंटे के अंदर पूरी सीरीज शुरुआत से लेकर एंड तक पहुंच जाएगी। परिवार के साथ बिल्कुल देख सकते हो, लेकिन तीन चार गालियां सुनने को मिलेंगी जो आजकल हाई हेलो की जगह ले चुकी हैं। अगर आप घर पर शराफत का मुखौटा पहनकर रखते हैं तो फिर कोना ढूंढिए और अकेले ही सफर पर निकल पड़िए। इस बार कहानी एक अजीब से गाँव के ऊपर बेस्ड है जिसका कनेक्शन 1857 में हुई इंडिया ब्रिटिश की खतरनाक लड़ाई के साथ जुड़ा हुआ है। एक सुनसान टनल है जिसको तोड़कर नए सड़क की शुरुआत करनी है जो पूरे गाँव को बाकी शहर से जोड़ सकता है। लेकिन गाँव वालों की बात माने तो टनल के अंदर ब्रिटिश आर्मी के कर्नल का भूत रहता है जिसके पास betaal देवता की शक्तियां भी मौजूद हैं। अगर टनल को तोड़ा गया तो कर्नल की आत्मा एक एक को चुन चुन कर मार डालेगी। अब गांव वालों के मुंह से अंधविश्वास की कहानियां सुनना कोई नई बात तो है नहीं, इसीलिए टनल के मिशन को पूरा करने के लिए कहानी में स्पेशल पुलिस फोर्स की एंट्री होती है। फोर्स के टीम मेंबर्स बड़े ही अतरंगी टाइप के हैं, हर कोई अपने अंदर ही अंदर एक अलग तरीके की लड़ाई लड़ रहा है। फोर्स की लीडर है कमांडर त्यागी, जो पावर के नशे में अंधी हो चुकी हैं और रुतबे का इस्तेमाल करके खूब सारा पैसा कमाना चाहती हैं। दूसरे नंबर पर आते हैं ऑफिसर विक्रम Sirohi, जो पास्ट में हुए एक इंसिडेंट से दूर भागने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन देश की सेवा हमेशा इनके लिए सबसे ऊपर आती है। तीसरी है ऑफिसर आलूवालिया, जिनके चेहरे पर मौजूद चोट का निशान उनके साथ हुए किसी भयानक हादसे की चीख चीख कर गवाही देता है, जिसके डर से वो आज तक आजाद नहीं हुई हैं। कहानी में ट्विस्ट आता है जब गांव वालों की बातें धीरे धीरे सच होने लगती हैं और पुलिस फोर्स का सामना एक ऐसे दुश्मन से होता है जो कोई इंसान नहीं बल्कि ब्रिटिश सोल्जर्स हैं जो 160 साल पहले ही अपनी जान गंवा चुके हैं। क्या सच में दुनिया में karan johar के अलावा भी भूत वगैरह मौजूद हैं जो लोगों की जान निकालने की ताकत रखते हैं, या फिर ये सब कुछ एक बड़ा षड्यंत्र है जिसे बड़ी ही चालाकी से रचा गया है? क्या पुलिस ऑफिसर्स अपने अंदर और बाहर चलने वाली लड़ाई को अंजाम तक पहुंचा पाएंगे, या फिर दुश्मन के सामने घुटने टेक कर मौत को गले लगाना ही इनके पास इकलौता रास्ता बचा है? और सबसे बड़ा सवाल, ये ब्रिटिश कर्नल आखिर है कौन और betaal देवता से इसका क्या लेना देना है? आखिर 1857 में ऐसा क्या हुआ था जिसके खौफ में आज भी ये गाँव वाले जीने के लिए मजबूर हैं? इन सभी टेढ़े मेढ़े सवालों के जवाब देने का काम करती है वेब सीरीज betaal. देखो, इस कहानी को स्क्रीन पर देखने के लिए मैं हंसी खुशी हजारों लाखों रुपए देने के लिए तैयार हो जाऊंगी, लेकिन जिस तरीके से netflix ने इसको हमारे सामने रखा है उसके बाद पैसे तो बहुत दूर की बात है, सिर्फ गंदी गंदी गालियां दिमाग में आती हैं और वो भी इतनी सारी कि मैं खुद की एक डिक्शनरी लिख सकती हूँ। History plus mythology plus horror plus politics, इतना सब कुछ होने के बाद भी अगर डायरेक्टर साहब एक स्वादिष्ट लजीज फिल्म देने की जगह आपको चूना लगा दें तो समझ लीजिए कि दुनिया बड़ी ही कुत्ती चीज़ है और भरोसे जैसा शब्द सिर्फ एक छलावा है। पहले दो एपिसोड्स देखकर लगता है कि आज तो ईद पे betaal की मीठी सेवई खाने को मिलेंगी, लेकिन बाकी बचे दो एपिसोड्स आपके मुंह का स्वाद खराब कर देते हैं और दिमाग में सिर्फ एक ख्याल आता है, ये पैराग्लाइडिंग वाले भैया कुछ बोल रहे हैं क्या? जिंदगी में पहली बार मैंने इतने फालतू भूत देखे हैं जिनको दरवाजा जोर जोर से पीटने के अलावा कोई काम नहीं आता। इनसे ज्यादा डर तो आजकल के टिकटॉक वीडियोस देखकर लगता है। डायरेक्टर साहब शायद मोबाइल में पूरे दिन स्नेक वाला गेम खेलते होंगे, क्योंकि सीरीज ठीक इसी गेम की तरह लंबे पे लंबे खींचती चली जाती है और एंड में गोल गोल घूमकर खुद से ही टकरा के स्वाहा हो जाती है। थ्रिल के नाम पे सीरीज में कुछ भी नहीं है, आपको पहले से ही पता चल जाता है कि अगले सीन में क्या होने वाला है। सस्पेंस भी एकदम डबल जीरो है और अंधेरा इतना ज्यादा है कि बेचारे जिस भूत को देखकर हमें डरना है वो खुद ही अंधेरे में गायब हो जाता है। हाँ, शो का सब्जेक्ट काफी तगड़ा है और पहली बार हमें इंडिया में बैठे बैठे ही ज़ॉम्बी के दर्शन कराए गए हैं। तीन चार खतरनाक सीन्स भी हैं जो आपको इंटरनेशनल सिनेमा वाली फीलिंग देते हैं। तुम्बाड़ जैसी मास्टरपीस फिल्म की तरह लालच जैसे कॉन्सेप्ट को शोकेस करने की भी कोशिश की गई है, लेकिन अगर तुम्बाड़ यूट्यूब की CarryMinati है तो betaal टिकटॉक के आमिर सिद्दीकी के बराबर है। बाकी समझदार को इशारा ही काफी है। किसी भी फिल्म की रूह होती है उसमें डाले गए इमोशंस, जिसकी वजह से आप उसकी कहानी के साथ कनेक्ट करते हो, लेकिन betaal की जमीन पे इमोशंस का सूखा पड़ा है, ना किसी के आने की खुशी है और ना ही किसी के जाने का गम। बात करूं एक्टिंग की तो विनीत कुमार बहुत ही तगड़े एक्टर हैं और अहाना कुमरा उनसे एक भी कदम पीछे नहीं है, लेकिन ऐसे टैलेंट का क्या फायदा जिसको सही ढंग से इस्तेमाल ही ना किया जाए। इन दोनों के कैरेक्टर शो में लीड होने के बावजूद जरा सा भी इंपैक्ट छोड़ने में फेल हो जाते हैं और शो के खत्म होने के बाद आप एक भी सेकंड के लिए इनको याद नहीं रखना चाहोगे। हाँ, काटेकर साहब सेक्रेड गेम से वापस नया जन्म लेकर betaal को मजेदार बनाने की कोशिश जरूर करते हैं, लेकिन उनका शो में उतना ही काम है जितना टी सीरीज की फिल्मों में नोरा फतेही का होता है। बचे कुछ सपोर्टिंग एक्टर्स betaal की सांसें चलाने की कोशिश जरूर करते हैं, लेकिन शो के मेकर्स ने शायद कसम खा रखी है कि हमें सिर्फ अंधेरे पे ध्यान देना है, टैलेंट पे नहीं। रोशनी में तो बेचारा भूत घर से बाहर नहीं निकलता ना, और अंधेरे के बहाने वीएफएक्स के थोड़े पैसे बच जाएंगे जिनका इस्तेमाल सेकंड सीजन बनाने में हो जाएगा। पैसे का चक्कर बाबू भैया, पैसे का चक्कर। तो यार कम शब्दों में बोलूं तो betaal को विक्रम betaal की कहानी समझने की गलती बिल्कुल मत करना। शो में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसमें आपको डर लगे या फिर जिसको समझने के लिए दिमाग की जरूरत पड़े। इन शॉर्ट betaal को आप karan johar की भूतिया फिल्म कलंक की तरह मान सकते हो, जो अपने नाम पे मोटा काला धब्बा लगा देती है और आपकी एक्सपेक्टेशन का बीच बाजार चीरहरण कर दिया जाता है। मेरी तरफ से betaal को पाँच में से ढाई स्टार्स, एक स्टार शो की इनोवेटिव और पावरफुल कहानी के लिए, एक स्टार चालाकी से बीच में घुसाए गए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सीन्स के लिए और हाफ स्टार ज़ॉम्बी और माइथोलॉजी जैसे कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करने की हिम्मत के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा बहुत ही ज़्यादा बकवास एडिटिंग के लिए, एक स्टार जीरो सस्पेंस और जीरो थ्रिल के लिए और हाफ स्टार अच्छे खासे मेहनती एक्टर्स का टैलेंट पूरी तरह बर्बाद करने के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.